नमस्ते, मेरा नाम अनिल शारदा है और आप द panchayat देख रहे हैं। ayodhya में हैं हम इस समय। इस बार क्या होने वाला है ये जानने के लिए हम लोग ayodhya में हैं और हमारे साथ यहाँ के तमाम युवा लोग भी हैं, कोई पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ा हुआ है और कुछ स्वतंत्र लोग भी हैं जो अपनी अपनी समस्याएं बताएंगे। बेसिकली ayodhya में ram mandir के सिवा और क्या विकास हुआ है और कितनी गंगा बही है उसके बारे में हम लोग यहाँ जान पाएंगे। आपसे शुरुआत करते हैं, आप अपना नाम बताइए और फिर बताइए कि क्या विकास आप देख रहे हैं।
मेरा नाम लकी, बी एल एल बी का छात्र हूँ।
हम्म, थोड़ा तेज ही बोलना है।
विकास विकास हुआ है, बहुत हुआ है।
हम्म,
और अभी दो दिन पहले बारिश हुई, ayodhya की गलियों गलियों में विकास देखिए, यहाँ यहाँ तक पानी था, विकास तैर रहा था, पूरा पूरा तैर रहा था yogi adityanath जी का विकास।
अच्छा,
और yogi adityanath जी मुख्यमंत्री बनने के बाद लगभग तीन से चार दर्जन बार ayodhya आए। और ayodhya तो आए, जब आज अरे ती, तीन से चार दर्जन बाद लगभग छत्तीस से अड़तालीस के बार और आज भी आए हुए हैं।
आज पैंतीसवां दिन है।
yogi adityanath जी जिले में आए हुए हैं। जब भी आते हैं पाँच सौ करोड़, एक हज़ार करोड़, पंद्रह सौ करोड़ केवल कागजों पर yogi adityanath और भारतीय जनता पार्टी का विकास है। और अगर आपको न यकीन हो तो आप इसी ayodhya की गलियों में अगर दो दिन पहले जो बारिश हो रही थी तो इतना इतना विकास तैर रहा था, इतना इतना विकास तैर रहा था। और सबसे बड़ी बात तो ये रामनगरी में व्यापारी, कोई मुस्लिम व्यापारी नहीं, जो हिंदू की राजनीति करते हैं वो मुस्लिम व्यापारी नहीं थे, हिंदू भाई आज अपने हक हुकूक की लड़ाई लड़ने के लिए रोड पर हैं। उनको उजाड़ा जा रहा है, लगातार उजाड़ा जा रहा है। श्री राम एयरपोर्ट के नाम पर किसानों को उजाड़ा गया। तो इस तरीके का yogi adityanath जी का रामनगरी में विकास है। केवल और केवल ayodhya को छला है और कुछ नहीं किया है। जब आते हैं हजार करोड़, पाँच सौ करोड़ केवल कागजों पर। एक काम अगर माननीय विधायक वेद प्रकाश गुप्ता जी बता दें तो चैलेंज के साथ ayodhya छोड़ के चला जाऊंगा।
इसलिए कि पाँच साल, साढ़े चार, पौने पाँच साल हो गया, विकास का कोई काम नहीं हुआ। ना नौजवान नौकरी पाया, ना तो इन्होंने कोई अस्पताल बनवाया, ना सड़कें बनवाई। जो आवश्यकता, मूलभूत आवश्यकताएं हैं जनता की, लोगों की, ये केवल हिंदू मुसलमान पे लड़ाने का काम कर रहे हैं। और कैसे हमारा जनता, इस देश की जनता, इस प्रदेश की जनता मानसिक गुलाम हो जाए, उसके लिए ये लाके पाँच किलो राशन पे टिका दिए हैं। नौकरी देना नहीं चाह रहे हैं, अस्पताल बनाना नहीं चाह रहे हैं, पुल बनाना नहीं चाह रहे हैं। और धर्म की जो बात कर रहे हैं, धर्म भी ये नहीं कर रहे हैं, टोटल अधर्म कर रहे हैं। धर्म क्या है भाई? असली धर्म तो यही पढ़ाया जाता है, मानवता सबसे बड़ा धर्म है। तो जब मानव मानव से तुम लड़ा रहे हो तो बचा क्या?
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये कुछ नहीं किए हैं।
मानव से मानव लड़ाने वाला क्या मतलब है, पूरा खुल के बताइए।
मानव से मानव लड़ाने वाला भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे लोग एक हैं। अभी आप किसी मुद्दे पे इनके किसी भाजपा के नेता से आप बात करिए, दो मिनट के बाद में ये तुरंत भारत पाकिस्तान करने लगते हैं, हिंदू मुसलमान करने लगते हैं। ये भाई खूबसूरत देश जो हमारा है, सारे लोगों के खून और पसीने से तब यहाँ तक पहुँचा है। तो अगर सभी लोगों का, सभी जाति धर्म अगड़ा पिछड़ा सबका जब हम सम्मान करेंगे तभी ये देश आगे जाएगा, तभी प्रदेश आगे जाएगा। लेकिन हम इस मानसिकता से काम करें कि भाई ये तो मुसलमान हैं, इनसे सब्जी नहीं लेंगे, भाई ये मुसलमान हैं, इनसे हम फूल नहीं लेंगे, तो व्यापार भी चौपट होगा और कितने हिंदू फिर उसमें पिसे जाएंगे। तो नफरत की राजनीति जो कर रहे हैं, मेरा, मेरा सीधा आरोप है कि भाजपा के लोग और खासकर जब से योगी और मोदी आए हैं, खासकर ये नफरत की राजनीति पैदा किए हैं।
भाई शिक्षा को तो इन्होंने पूरी शिक्षा को ऑनलाइन पे लाके डिपेंड कर दिया है। ऑनलाइन पे बच्चे पढ़ रहे हैं, फीस बराबर ली जा रही है। भाई जाहिर सी बात है, जब फीस जो है का चार्ट आता है तो उसमें ट्यूशन फीस के साथ साथ फैसिलिटीज़ की फ़ीस होती है। आप फैसिलिटीज़ के नाम पे कुछ दे नहीं रहे हैं, लेकिन आप बच्चों को आप फीस पूरी ले रहे हैं गार्जियन से, और बच्चे को जो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, जाहिर सी बात है कि अगर कोई भी गरीब अभिभावक अगर वो फीस नहीं जमा कर पाता है तो आप उसको ऑनलाइन से उसको फ़ौरन बाहर कर देते हैं। पर तो ये एक तरीके से मेंटली भी हैरेसमेंट है, बच्चा भी उसमें परेशान है कि भाई आपने मुझको क्यों निकाल दिया, वो आ रहा अपने गार्जियन से कह रहा है, वो इसलिए हैरेसमेंट कर रहे हैं कि आप उनकी फ़ीस जमा कीजिए। तो या तो आप सुविधा दीजिए, बच्चा स्कूल जा नहीं रहा है, आपने अचानक इतने बड़े, आपको मालूम है कि तीसरी लहर आने वाली है, दूसरी लहर से लोग, आपने खुद देखा, आपके सारे मंत्री, आपके अच्छे अच्छे मंत्री, कैबिनेट मिनिस्टर, राजमंत्री सब उनकी डेथ हो गई, आप कोई सुविधा नहीं पहुंचा पाए, त्राही त्राही थी तब आप, क्योंकि आप पहले से इंतज़ाम नहीं किए थे। अब तीसरी लहर की जब इंडिकेशन हो रहा है तो आपने बच्चों के स्कूल खोल दिए। अब जाहिर सी बात है कि बच्चों के स्कूल खोले, आप तमाम अभी जाइए, आप अस्पतालों में सर्वे कर लीजिए, डेंगू का प्रकोप फैला हुआ है, बच्चे जो हैं वहाँ सब एडमिट हैं, बच्चा वार्ड एक अलग बनाया गया है। लेकिन ये जब आप हमेशा से सरकार ने ये किया है कि तैयारियां पहले से किया नहीं और जजमेंट पहले दे दिया। अब आपने, क्योंकि आपको पता है कि बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है बहुत से लोग जो हैं वो नाम कटा ले रहे हैं, बहुत से लोग हैं गार्जियन फीस नहीं दे पा रहा, तो आपको क्योंकि हर चीज़ में व्यवसाय ढूंढना है तो आपने इसमें भी व्यवसाय ढूंढा है। आज हर तबका परेशान है। जब सेकंड वेव कोरोना की आई तब कितने लोगों की जानें चली गईं। यहाँ के वेद गुप्ता विधायक हैं, सांसद लल्लू सिंह थे, सारे लोग क्वारंटाइन थे, कोई समाज में कोई किसी का दुख दर्द बांटने नहीं निकला।
इस वक्त पूरा ayodhya जो है, ज़िला जो है, वो पूरा का पूरा भाजपा युक्त है, है ना?
भाई भाजपा युक्त है, लेकिन भाजपा मुक्त भी बहुत जल्दी होगा। भाजपा युक्त तो है, लेकिन भाजपा मुक्त की तैयारी जनता ने कर लिया है। उसमें एक शेर है कि तुझको तेरा गुरूर मारेगा, और जिसने तुझको दस्तार बरसी, जिसने दस्तार तुझको बरती है वही तुझको गद्दी से भी उतारेगा। तो भाजपा जो आई थी वो लोगों को सुनहरे ख्वाब दिखाकर आई थी, लोगों को बताया था कि मेरे पास एक जादू की छड़ी है जिसको मैं ऐसे छुलाऊंगा और सब सोने का हो जाएगा। तो अब लोगों ने देख लिया पाँच साल और इसका पिछला पाँच साल भी देखा है। सरकार जो आई है ये पाँच साल भी देखा है और जो सरकार बीती है पाँच साल उसका भी देखा है, उसका डेवलपमेंट भी देखा है। सड़क ayodhya में आप बताते हैं पचासों बार आप ayodhya आ चुके, करोड़ों की योजनाएं आपने ayodhya में घोषणा कर दिया, लेकिन कागज़ पे आपने कर दिया। आज जब कोरोना में सबसे ज़्यादा यहाँ की जनता परेशान हुई तो दर्शन नगर में जो मेडिकल कॉलेज बना है, जो अखिलेश यादव जी ने बनवाया था, पवन पांडे जी ने बनवाया था, उसी में ही सबको रिलीफ मिला है। आपने कोई ऐसी कॉलेज, कोई ऐसा मेडिकल कॉलेज यहाँ पर नहीं बनाया कि जो यहाँ की जनता जब परेशान थी, आप जनता से जाके पूछिए भाई लोगों को रिलीफ कहाँ मिला? ऑक्सीजन, लोग गैस के सिलेंडर में लाइन लगाते थे, किसी ने कभी ये सपने में नहीं सोचा था कि उसको ऑक्सीजन में सिलेंडर में जो है वो लगाना पड़ेगा लाइन, लेकिन लोगों ने ऑक्सीजन के सिलेंडर के लिए लाइन लगाई, लोग मर गए और आपने जो है संसद में बता दिया और वहाँ बता दिया कि साहब ऑक्सीजन से किसी की मौत नहीं हुई। आप पता, मतलब आप तो पत्रकार हैं, आपने तो देखा है कि लोग जब मर रहे थे तो एक औरत अपने पति को जो है अपने मुंह से ऑक्सीजन दे रही थी। मतलब इन चीज़ों को यानी कि मतलब अगर हुकूमत से एजाज़ चाहते हो तो अंधेरा है मगर लिखो की रोशनी है। मतलब ये चाहते हैं ये कि अगर यहाँ पर आप सब बताइए कि सब सही है, क्या कोरोना से मौतें नहीं हुई? आप, आपके मिनिस्टर ने लिखा, आपके मिनिस्टर ने पत्र जारी किया कि मेरी नहीं सुनवाई हो रही है, तो जब आपकी नहीं सुनवाई हो रही है तो गरीब जनता की क्या सुनवाई होगी?
ये इतना ज़्यादा भाजपा को लेकर के रोष क्यों है भाई आप लोगों में?
रोष क्यों नहीं रहेगा भैया? क्या किया है कि जैसे केवल और केवल जनता को छलने का ही तो काम किया है, क्या किया है आप बताइए, क्या किया है? आप तो पूरी ayodhya क्या, आप पूरे उत्तर प्रदेश टहले होंगे, आप बताइए। केवल धर्म के नाम पे लड़ाने का, जैसे उनसे बात करेंगे, नौजवान जब बात करेगा तो उसके ऊपर मुकदमा, किसान बात करेगा तो प-, खालिस्तानी, सिख समाज के बात करें तो खालिस्तानी। जैसे ही बात उनसे आप पूछेंगे रोजगार कहाँ है, बताएंगे हिंदू मुसलमान, मुसलमान को ठीक करना है। आज आप बताइए सत्तर हजार जो शिक्षक जो अपनी, अ, हक हुकूक की लड़ाई विधानसभा के सामने लड़ रहे हैं, रोज लाठियां खा रहे हैं, गर्भवती बहनें हमारी और माएँ जो लाठियां खा रही हैं, वो आज वो कौन है? वो मुसलमान है या हिंदू हैं? कै परसेंट मुसलमान नौकरी में है? आज वो हिंदू तो मार खा रहा है रोड पर।
आज, आज
आप बता दीजिए क्या किया yogi adityanath जी ने? yogi adityanath ने केवल केवल हिंदुस्तान और मोदी ने अगर हिंदुस्तान को नफरत में बांटा है तो उत्तर प्रदेश को yogi adityanath ने नफरत में बांटने का काम किया। जैसे आप उनको पूछेंगे कि रोजगार, वैसे बताएंगे हिंदू हिंदुस्तान पाकिस्तान। जैसे पूछेंगे ईद दिवाली, शमशान कब्रिस्तान, इसके अलावा कोई नहीं। अगर ये शमशान के अगर बहुत ज़्यादा, हम तो कह रहे हैं कि आपने शमशान और कब्रिस्तान करके आप सत्ता में आए, आप सत्ता में आए, लेकिन अभी कोविड में शमशान की हालत क्या थी कि आपने देखा, भैंसा कुंड की हालत आपने देखा लखनऊ के, इतना बुरा हाल हो गई कि योगी आदित्यनाथ जी को अपना विकास टीनों से छुपाना पड़ा। इस तरीके का विकास था उनका कि टीनों से छुपाना पड़ा।
ठीक है, कुछ कह रहे थे आप?
जैसे व्यापारी यहाँ के हैं, बहुत परेशान हैं। ayodhya जहाँ श्री रामचंद्र जी का मंदिर बन रहा है, क्या किसी का विकास उजाड़ के, क्या किसी के रोजी रोटी छीन के आप क्या मंदिर अगर आप बना रहे हैं, बिल्कुल बनाइए, भव्य बनाइए, सबकी आस्था है उसमें, आपने सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है, लेकिन जिन व्यापारियों को आप उजाड़ रहे हैं, क्या आपने उनका इंतज़ाम किया? आज उन्हीं व्यापारियों की बदौलत आप सत्ता में आए, उन्हीं व्यापारियों की बदौलत आप सत्ता में आए। आपने लॉकडाउन लगाया, लॉकडाउन में सारी दुकानें बंद कर दी। आपने घोषणा किया कि लॉकडाउन में जो भी दुकानें बंद हैं वो अपने जो है वो दुकानदार से आपने वहाँ से एक आर्डर लगाया कि जो भी आपके यहाँ काम कर रहा है आप उसको तनख्वाह देंगे, और आपने उनको ये खाली एक झूठा एक प्रचार किया कि आपका बिजली का बिल आधा हो जाएगा, आपको किराया नहीं देना पड़ेगा। क्या आपने बिजली का बिल आधा किया? क्या आपने किसी का किराया माफ़ किया? क्या आपने बिजली के दरों में कोई कटौती की? क्या आपने कोई भी पॉलिसी की छूट दिया? अगर कोई किसी का कोई लोन है तो क्या आपने कोई छूट दिया? कोई छूट नहीं दिया। सिर्फ सारे कागजी दावे हैं कि साहब हम ये कर देंगे, साहब हम वो कर देंगे। आज किस, आज आप ayodhya में चले जाइए, टेढ़ी बाज़ार से लेकर और आपके नया घाट तक किनारे की सारी दुकानें तोड़ी जा रही हैं। क्या आपने उनकी कोई जो है वो उनकी उनको कहीं कोई दुकानें दिया है या कोई जगह आपने उनको बताया है? दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, वो भी मौखिक है, दस हज़ार नहीं दस रुपया मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। दस हज़ार रुपये की घोषणा किया, क्या होता है दस हज़ार रुपये में? दस हज़ार पहली बात तो दिया नहीं ना, वो भी अभी मुंह से उन्होंने बता दिया कि दस हज़ार रुपये देंगे, लेकिन दस हज़ार रुपये अगर आप दे भी देंगे, हमने मान लिया, आपकी झूठ, इस झूठ को भी सच मान लिया, तो दस हज़ार रुपये में क्या वो कहीं अपना रोज़गार लगा सकता है? नहीं लगा सकता है। वो उजाड़ने का काम कर रहे हैं। उनका, उनका कॉन्सेप्ट ही यही है कि यहाँ से गरीब हटाओ, क्योंकि उनको फ़ायदा पहुँचाना है अडानी को, उनको फ़ायदा पहुँचाना है अंबानी को। वो चाहते हैं कि यहाँ से व्यापारी उजड़े और हम गुजरात से व्यापारी यहाँ पर लाकर पैदा करें और यहाँ का डेवलपमेंट मेरा उनका ना हो, जो यहाँ है वो जो भूखा मरता है वो मर जाए। लेकिन अब लेकिन मजबूरी ये है कि मैं उन व्यापारियों से भी ये सवाल करना चाहता हूँ कि आपने, क्योंकि जब भाजपा की सरकार बनती है तो जाहिर सी बात है कि आपका भी होता है, तो जाहिर सी बात है कि जिन पत्थरों को तुमने अता की थी धड़कने, जब बोलने लगे तो तुम ही पर बरस पड़े। तो अब आपको भी ये समझना पड़ेगा, व्यापारियों को भी ये समझना पड़ेगा कि जिन व्यापारियों को उजाड़ा जा रहा है उसको स्थापित इसलिए नहीं किया जाएगा क्योंकि स्थापित तो अडानी को करना है। वादा तो हम करके आए हैं अंबानी से, वादा तो करके हम आए अडानी से। जाइए आप देखिए कि जो ज़मीनें खरीदी जा रही हैं, जो आज बता रहे हैं कि साहब दस मिनट के अंदर रेट बढ़ जा रहा है, जो ज़मीनें खरीदी जा रही हैं, जो डेवलपमेंट हो रहा है, क्या यहाँ फाइव स्टार बनाने के लिए कोई गरीब फाइव स्टार बनाएगा?
क्या ताज का होटल जो है वो यहाँ पर अगर खुलेगा तो कौन गरीब खोलेगा? कौन अयोध्यावासी जो है वो इतना इतना तुमने कमवा दिया है कि वो जाके ताज का होटल खोल लेगा? वो उनके लिए ज़मीन तैयार हो रही है और आपको उजाड़ने की तैयारी हो रही है, व्यापारियों को उजाड़ने की तैयारी हो रही है। अभी अहिराना में रातों रात एक नहीं चार पांच पुश्तें उसमें रह रही थीं, उन्होंने रातों रात बुलडोजर से उनके मकान को गिरा दिया। उनसे बताया था कि आपको हम 500-600 स्क्वायर फीट की ज़मीन देंगे और प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान देंगे। इसका वादा आपने किया तो आखिर ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई कि रातों रात आपको उनको मकान गिराना पड़ा? आज चांदपुर के अंदर अभी जल भराव हो गया था, खैर जल भराव की क्या बात करेंगे, यहाँ के जो नगर विधायक हैं उनके घर के सामने खुद ही जल भराव रहता है, परमानेंट जल भराव रहता है। जब वो अपना जल नहीं निकाल पा रहे हैं तो वो आपका जल क्या निकालेंगे? लेकिन जब जनता ने उस जल को निकालने की कोशिश की चांदपुर में तो भी उसको लाठियों से मार के मार दिया गया। मतलब गुंडा राज चरम पे है, अपराध चरम पे है, रोजगार है नहीं, महंगाई चरम पे है, पेट्रोल आप भरा नहीं सकते, गैस साहब हजार पार हो जा रही है। लेकिन आप ये उनका कहना यही है कि भाई आप ये कहते रहिए कि साहब सब कुछ।
ये जानना चाह रहा हूँ कि पाँच साल और पाँच साल में क्या फ़र्क नज़र आता है आपको? आप कुछ कह रहे हैं क्या चाचा?
क्या फ़र्क, क्या मैं व्यापारी पान बेचता हूँ।
अच्छा।
और जब से ये सरकार आई है, जब से एकदम जो दुकानदारियाँ हो जाती थी, जैसे एक मनुष्य छा गई, इस सरकार से मनुष्य छा गई, उस तरह की दुकानदारी नहीं मिल रही है। समझ लीजिए तराई तराई मची हुई है एकदम से।
अच्छा।
हाँ, एकदम से तराई तराई मची हुई है कि जिसे एक परिवार चलाना मुश्किल हो गया है।
हाँ।
इस तरह से समझ लीजिए हो जाए।
कैसे कैसे समझाइए जरा।
अब जैसे पहले जिस तरह की दुकानदारी थी, अब आप एक रुपया दुकानदारी करते थे और इस समय पच्चीस पैसे दुकानदारी कर रहे हैं, तो परिवार कैसे चलेगा?
क्यों इन्होंने पान बंद करवा दिया है क्या?
पान नहीं बंद करा दिया। अब जैसे जनता के पास पैसा नहीं ना, आमदनी आप कमाएंगे नहीं तो हमारे पास खाने कैसे आएंगे?
अच्छा।
तो इस तरह से बिजनेस चौपट हो गया है, एकदम जनता तराही तराही कर रही है। ये सरकार को बिल्कुल बदलना चाहती है कि ये सरकार समझिए पिछले अगर पाँच साल में जिस तरह से अखिलेश यादव की सरकार थी, सारे लोग खुशहाल थे और जैसे अगर सुबह निकलते थे शाम को वापस आने की सोचते थे, लेकिन इस सरकार में आदमी सुरक्षित भी नहीं है कि अगर आदमी सुबह निकले और शाम को ना भी आए।
ये ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि सबको यही कह रहा है कि उस सरकार में अ, सुरक्षा नहीं थी, इस सरकार में ज़्यादा सुरक्षा है।
नहीं नहीं, सुरक्षा सब में थी, इसमें तो और सब डर रहे हैं, देख नहीं रहे हैं।
अच्छा।
अभी एक दलित की हत्या हो गई चांदपुर हरवंश में, वहाँ लोगों ने जो है वो पानी निकासी कर रहा था, वहाँ मार दिए। तो लोग यहाँ नहीं सुरक्षित है पाँच साल की सरकार में। पिछली पाँच साल की सरकार में तो लोग सुरक्षित ही थे।